राधे राधे दोस्तों सभी को। ये video उन लोगों के लिए है जिन्होंने अभी तक RPF constable and SI recruitment 2024 का form fill up नहीं किया है। तो दोस्तों आप जल्दी से form fill up कर लो, क्योंकि form fill up का last date है चौदह मई 2024, मतलब कि कल। एंड मैं ये video बना रहा हूँ आज तेरह मई 2024 को। एंड आप लोग के पास बस एक दिन है RPF constable का और rpf si का form fill up करने के लिए। तो फटाक से जिन्होंने भी अभी तक form fill up नहीं किया वो ज़रूर से कर लें। एंड बात करते कि इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की एंड एलिजिबिलिटी की, तो आपको मिनिमम madhyamik pass होना पड़ेगा इस RPF constable का form fill up करने के लिए। एंड rpf si का form fill up करने के लिए आपको मिनिमम ग्रेजुएशन चाहिए। एंड बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का फाइव हंड्रेड रुपीज़ करके एप्लीकेशन फ़ीस है, जो कि अगर आप लोग पहले जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा उस पर बैठती है आप लोगों को चार सौ रुपये रिटर्न मिल जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। And S C S T minorities का ढाई सौ रुपये, फीमेल और कैटेगरीज का ढाई सौ रुपये, करेक्शन फ़ी है ढाई सौ रुपये एंड पेमेंट मोड ऑनलाइन है। ओके, एंड एज लिमिट का बात करें तो RPF constable का जो भी form fill up करेगा madhyamik pass एलिजिबिलिटी में, वो लोग का एज लिमिट है अठारह अठारह से लेकर अट्ठाईस ईयर्स तक। एंड RPF सब इंस्पेक्टर का जो है, जो कि ग्रेजुएशन लेवल पे है, उन लोग का एज लिमिट है इक्कीस से लेकर अट्ठाईस ईयर्स तक। Age relaxation as per rules, जैसे कि आप लोग नोटिफिकेशन जब पढ़ोगे तो आप उसमें देख ले सकते हो। एंड वैकेंसीज का बात करें तो RPF constable का VACANCY आप लोग देख सकते हो चार हज़ार दो सौ आठ है। एंड RPF सब इंस्पेक्टर का VACANCY है चार हज़ार सॉरी चार सौ बावन। टोटल टोटल चार हज़ार छः सौ साठ पोस्ट है। एंड बात करते हैं यहाँ पे फिजिकल फिजिकल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो जो जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स हैं उन लोग मेल के लिए, तो उन लोग का हाइट चाहिए मिनिमम 165 सेंटीमीटर एंड फीमेल के लिए हाइट चाहिए मिनिमम 157 सेंटीमीटर्स। एंड मेल लोग का चेस्ट चाहिए नॉर्मल 80 सेंटीमीटर एंड फुला कर, मतलब कि चेस्ट अप करके 5 सेंटीमीटर ज़्यादा एक्सपेंशन करना चाहिए। एंड फीमेल लोग का चेस्ट का कुछ नहीं है। एंड वैसे एस सी एस टी का आप लोग देख सकते हो एंड बाकी सबका आप लोग देख सकते हो। एंड यहाँ पे बात करें लॉन्ग जंप की एंड हाई जंप की, तो आप लोग देख सकते हो लड़कों का है चौदह फीट एंड लड़कियों का है नौ फीट एंड लड़कों का हाई जंप है चार फीट एंड लड़कियों का है तीन फीट। एंड रनिंग का बात करें तो लड़कों का है सोलह सौ मीटर पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में एंड लड़कियों का है आठ सौ मीटर तीन मिनट चालीस सेकंड में। अब बात करते हैं सब इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर पोस्ट की रनिंग के लिए, तो वो पहले वाला था constable का एंड ये सब इंस्पेक्टर पोस्ट में सेम है, थोड़ा सा अलग है बस। रनिंग है लड़कों लड़के लोग का सोलह सौ मीटर है साढ़े छः मिनट में एंड लड़कियों का है आठ सौ मीटर चार मिनट में। एंड लॉन्ग जंप का बात करें तो लड़कों का है बारह फीट एंड लड़कियों का है बस नौ फीट। एंड हाई जंप का बात करें तो लड़कों का है तीन फीट नौ इंच एंड लड़कियों का है बस तीन फीट।
एंड यहाँ पे बात करें तो एग्जामिनेशन मोड होगा कंप्यूटर बेस्ड, मतलब आप लोग का कंप्यूटर में एग्जाम देना पड़ेगा। एंड और सभी ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। टोटल टाइम ड्यूरेशन होगा एक घंटा तीस मिनट एंड नेगेटिव मार्किंग होगा वन थर्ड। ओके, एंड बात करते हैं सिलेबस का, एग्जाम पैटर्न का। तो टोटल आप लोग को तीन चीज़ें पढ़ना होगा, एक मैथमेटिक्स, दूसरा रीजनिंग एंड तीसरा जीके, मतलब कि जनरल अवेयरनेस जो भी हो। मैथमेटिक्स में से आप लोग को थर्टी फाइव क्वेश्चन होगा, टोटल थर्टी फाइव मार्क्स का। एंड रीजनिंग में से थर्टी फाइव क्वेश्चन होगा, टोटल थर्टी फाइव मार्क्स का। एंड जीके में से होगा फिफ्टी क्वेश्चन, फिफ्टी मार्क्स का। ओके, टोटल वन ट्वेंटी क्वेश्चन होगा, वन ट्वेंटी मार्क्स का। सिलेक्शन प्रोसेस का बात करें तो पहले आप लोग को कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा एंड देन मेडिकल टेस्ट होगा, उसके बाद आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। एंड बात करते हैं form fill up की, तो वो मैंने जैसे कि शुरू में बताया आप लोग को चौदह मई तक last date है form fill up करने का, मतलब कि कल तक है last date form fill up करने का। तो जिन्होंने भी अभी तक नहीं किया RPF CONSTABLE का form fill up, वो लोग ज़रूर से कर ले, थोड़ा भी डिले मत करें। एंड बस यही था आज के video में, बाय।